नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का cgpsc knowledge hub के इस यूट्यूब चैनल पर, जिसे आप क्लियर cgpsc के नाम से भी जानते हैं, जहां पर आप अनेक प्रकार की वीडियोस देखते हैं और अपना स्टडी को इम्प्रूव करते हैं। तो आज हम प्रिंटर, जो कि सबसे हॉट टॉपिक होता है किसी भी जो एग्जाम है, चाहे आर आर आई हो, हॉस्टल वार्डन हो, patwari हो, इसमें प्रिंटर से क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। तो मैं कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण और यूनिक क्वेश्चन लेके आई हूँ। लगभग पचास प्लस क्वेश्चन है, जिसमें से आप कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसको आप पहली बार सुन रहे हैं ऐसा लगेगा। तो बहुत सारे क्वेश्चन का मैंने यहाँ पे एक कलेक्शन लेके आया हुआ है आप लोग के लिए, तो वीडियो आपको अंत तक जरूर देखना है और पूरी चीजें इसमें कवर किया जाएगा, पूरा देखना है आपको अंत तक। और अगर पसंद आएगा तो बिल्कुल लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा और क्या आप ऐसी वीडियो और भी देखना चाहते हैं, और अपने दोस्तों के साथ भी बिल्कुल शेयर करिएगा, चाहे आपका इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, व्हाट्सएप, जहां भी आप, भी आप चाहे। और उसके अलावा अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इससे फायदा आप ही को होगा। आप डेली जो हमारे यहाँ यूट्यूब चैनल पर जो भी अपलोड किए जाते हैं वीडियोस, उसको देख पाएंगे। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। थोड़ा सा हम बता दें, हमारे यहाँ जैसे सुपरवाइजर परिसीमित भर्ती में जो सिलेक्शन हुए हैं, सुनीता राज और रीना ठाकुर, उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई। इन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत भी किया था, चूंकि परिसीमित भर्ती का था तो इनका जो ज्यादातर हिस्सा है कवर हो गया था हमारे वीडियोस से, तो इन्होंने खुद ही ये चीजें जो है हमको बताई कि उनको कितना ज्यादा फायदा हुआ है ये सब चीजों का, स्टडी मटेरियल हो जो टेलीग्राम पे मिलते हैं, यूट्यूब वीडियोस हो या टेस्ट सीरीज, तो उनके लिए, उन दोनों को आगे की उनके जीवन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इसी के साथ हम शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो प्रिंटर से रिलेटेड रहेगा, तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन आता है, प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? तो इसका सही answer होगा आउटपुट डिवाइस, या और अधिक जो है गहराई में बोले तो ऑनलाइन आउटपुट डिवाइस, क्योंकि आप ऑनलाइन इसको जोड़कर आउटपुट प्राप्त करने का कार्य करते हो, तो ऑनलाइन आउटपुट डिवाइस है प्रिंटर। कंप्यूटर द्वारा कागज पर प्राप्त आउटपुट क्या कहलाता है, ये क्वेश्चन अगर आया तो इसका answer होगा हार्ड कॉपी। जब आप प्रिंटर में वो दिखता है, मतलब जब आप मॉनिटर में देखते हो एक प्रकार से वो सॉफ्ट कॉपी में दिखाई देता है, जहां आप प्रिंट का डाल दिए कमांड, उसके बाद आउटपुट प्राप्त हुआ तो आपको किसमें प्राप्त होता है, हार्ड कॉपी पे, यानी कि कागज पे। थर्ड क्वेश्चन है, प्रिंटर का कार्य क्या होता है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट है, जो डायरेक्ट वन लाइनर के फॉर्म में पूछे जा सकते हैं। इनमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिसको मैंने जानबूझकर थोड़े लंबे लिए हैं ताकि आपका कूट वाला जो क्वेश्चन है वो कवर हो जाए। तो थर्ड क्वेश्चन हमारा, प्रिंटर का कार्य क्या होता है, तो सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करना या परिवर्तित करना ही प्रिंटर का कार्य होता है। ये थर्ड क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन है, प्रिंटिंग मेथड यानी कि प्रिंटिंग की जो विधि है उसके आधार पर प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं या सामान्यतः प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं। दोनों क्वेश्चन एक जैसे पूछा गया तो दो प्रकार के, कौन कौन से होते हैं, तो इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो चार चार क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन का ऐसे सीरीज है, तो आप स्क्रीनशॉट करते जाइएगा और इसको एक बार, दो बार, तीन बार, जितना बार हो सके अपने दिमाग में रिमाइंड करिएगा ताकि एग्जाम में आपसे बने। और बिल्कुल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को अपने आने वाली वीडियोस के लिए, और patwari, hostel warden, ADO, इससे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस जैसे ही पोस्ट आते जाएंगे आते जाएंगे हम लोग डालते जाएंगे। और बिल्कुल आप काम करिएगा, इसको कॉपी में नोट कर करके रखिएगा ताकि आप दोबारा रिवाइज करो एग्जाम में जाने से पहले। चलिए आते हैं, लाइक भी कर दीजिएगा ना, पहले ही से बता देती हूँ मैं आपको, अच्छा ही है वीडियो, आप देखेंगे पूरा लास्ट तक। तो प्रिंटर की क्वालिटी मापी जाती है, ऐसा क्वेश्चन भी आता है। जब क्वालिटी की बात करेगा, वर्ड ध्यान दीजिएगा क्वालिटी, जब क्वालिटी की बात करेगा तब डॉट्स पर इंच, ठीक है, डीपीआई डॉट्स पर इंच का प्रयोग करोगे, इसको ध्यान रखिएगा। क्वालिटी वर्ड लिया तब डॉट्स पर इंच। उसके अलावा सिक्स क्वेश्चन है, इंपैक्ट प्रिंटर के बारे में बताइए, तो ये क्वेश्चन कूट में हो सकता है दे दे, तो मैंने बड़ा ले लिया पूरा। धातु का एक हैमर या प्रिंट हेड होता है इस प्रिंटर में, जो कागज पर रिबन से टकराता है। इंपैक्ट प्रिंटिंग में अक्षर या कैरेक्टर्स ठोस मुद्रा अक्षरों या डॉट मैट्रिक्स विधि से कागज पर उभरते हैं। अब इसको छोटा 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 क्या करेगा वो स्टेटमेंट में देगा और आपको पूछेगा इंपैक्ट प्रिंटर के बारे में निम्नलिखित में से सही कूट का चयन करे या गलत कूट का चयन करे। तो ये पॉइंट आपको कूट के लिए नोट करके रखना है कि इसमें धातु का एक हैमर होता है, एक प्रिंट हेड होता है और एक किससे पर काम करे करता है, काम कैसे करता है, तो कागज और रिबन जो है टकराते हैं और इसमें होता क्या है, तो अक्षर या कैरेक्टर ठोस मुद्रा अक्षरों में या डॉट मैट्रिक्स विधि से कागज पर उभरे उभरे टाइप के दिखते हैं, डॉट डॉट से दिखते हैं। तो ये क्वेश्चन में कूट में आ सकता है, तो मैंने पूरा ही डाला हुआ है। सातवां क्वेश्चन है, कुछ इंपैक्ट प्रिंटर के नाम बताइए, तो नाम भी पूछ सकता है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंटर इंपैक्ट है, कौन सा नॉन इंपैक्ट है, या किसी को नाम देके ही पूछ दिया है किस प्रकार का प्रिंटर है, तो आपको यहाँ पे काम करने के लिए याद रखना पड़ेगा कुछ इंपैक्ट प्रिंटर का नाम, जिसमें है dot matrix printer, daisy wheel printer, line printer, chain printer और ड्रम प्रिंटर। इतना को आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, dot matrix, daisy wheel, line, chain और ड्रम, इतना को इंपैक्ट प्रिंटर में ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम बात करते हैं वह कौन सा प्रिंटर है जो प्रिंटिंग के समय बहुत ज्यादा शोर करता है, तो ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, इसको भी ध्यान रखिएगा। उसके अलावा हम आगे देखेंगे डॉट मैट्रिक्स जो प्रिंटर है उसकी गति कितनी होती है, तो तीस सौ, तीस से छह सौ कैरेक्टर प्रति सेकंड, सीपीएस यानी कि कैरेक्टर पर सेकंड ये होती है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इसको हम देखेंगे। शायद क्वेश्चन नहीं आ पाया है, मैं वापस ला देती हूँ आपका। यहाँ पे आप देख पाएंगे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति, ये हम बात कर रहे थे 30 से 600 कैरेक्टर प्रति सेकंड, याद रखिएगा सीपीएस। जब डॉट मैट्रिक्स की बात करेगा तो सीपीएस को आपको लिखना जरूरी हो जाएगा, क्योंकि सीपीएस के बारे में फुल फॉर्म में भी पूछ सकता है, तो कैरेक्टर पर सेकंड ये ध्यान रखिएगा। दसवां क्वेश्चन हमारा आता है, वह कौन सा प्रिंटर है जिसमें प्रिंट हेड की आकृति एक पुष्प गुलबहार से मिलती है। तो नाम ही है गुलबहार, डेजी, जिसको आप डेजी फूल बोलते हो, तो इसका नाम होता है डेजी व्हील प्रिंटर। इसमें प्रिंट हेड की आकृति ही जो है गुलबहार पुष्प जैसी होती है, यानी कि डेजी जैसे, इसलिए इसका नाम डेजी व्हील प्रिंटर भी पड़ा है। ग्यारहवां नंबर का क्वेश्चन है, ठोस मुद्रा अक्षर यानी कि सॉलिड फॉन्ट वाला इंपैक्ट प्रिंटर कौन सा है? तो डेजी व्हील प्रिंटर है। सॉलिड फॉन्ट को जो है ये प्रिंट करता है, तो ये इंपैक्ट प्रिंटर एक प्रकार का डेजी व्हील प्रिंटर। आते हैं डेजी व्हील प्रिंटर को किस अन्य नाम से जाना जाता है? हो सकता है ये क्वेश्चन भी आपसे उठा दे कि डेजी व्हील प्रिंटर को एक अन्य नाम किससे जाना जाता है, बताइए। तो याद रखिएगा लेटर क्वालिटी प्रिंटर, क्योंकि लेटर को प्रिंट करने के लिए इसको यूज ज्यादातर किया जाता है, तो लेटर क्वालिटी प्रिंटर भी इसे कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। लाइन प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है? तो इंपैक्ट प्रिंटर पहले ही मैंने बताया था। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है? तो ये भी इंपैक्ट प्रिंटर है। उसके अलावा हमने ड्रम प्रिंटर वगैरह भी पढ़ा था, तो उसको भी आप ले सकेंगे। प्रिंटर जिसकी छापने की गति तीस, तीन सौ से तीन हजार लाइन प्रति मिनट होती है तथा जो प्रिंटर मिनी तथा मेन फ्रेम कंप्यूटर में बड़े कार्यों हेतु प्रयोग किए जाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो ये answer आएगा लाइन प्रिंटर। 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट, या फिर आप कहें तो 132 से 136 कैरेक्टर ये जो है प्रिंट कर सकता है एक बार में, या ये प्रति मिनट प्रिंट कर सकता है, ये ध्यान दीजिएगा। लाइन प्रिंटर तो इंपॉर्टेंट है, इंपैक्ट प्रिंटर है एक प्रकार का, और इसकी गति को भी पूछ सकता है, तो कूट में भी दे सकता है, इसलिए मैंने लंबा चौड़ा इसको क्वेश्चन और answer दोनों को रखा हुआ है। अगर क्वेश्चन में मैंने कुछ चीजें को इन्फॉर्मेशन को डाला है, मतलब कूट में आए तो कम से कम आप एक बार पढ़े रहो, आपका एक रिविजन मोड है। पचास क्वेश्चन में काफी सारे पूरे प्रिंटर के टॉपिक्स कवर कर सकते हैं। तो वीडियो अंत तक आपको देखना है और पूरा नोट करने के लिए स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। चलिए सोलहवें नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं। प्रिंटर जिसमें ड्रम तेजी से घूमता है और एक घूर्णन में एक लाइन छापता है। एक तेज गति का हैमर प्रत्येक बैंड के उचित करेक्टर पर कागज के विरुद्ध टकराता है और एक घूर्णन पूरा होने पर एक लाइन छप जाती है। ये किस प्रकार के प्रिंटर की टेक्निक है बोल रहा है? तो ड्रम इंपैक्ट प्रिंटर, जिसमें रो, रोटेशन होता है, उसके अलावा हैमर जो है बैंड से टकरा के क्या करता है, पूरा घूर्णन पूरा करके एक लाइन को छापता है। तो ये ड्रम इंपैक्ट प्रिंटर है। तो मैंने जितने चीजें उस क्वेश्चन में लिखा है जो पॉइंट, वो हो सकता है आपको कूट वाइज दे दे या फिर कुछ भी चीज आपको वहां पे पता चल रहा है, पता चले किसी इंफॉर्मेशन के बारे में और आपको चूज करना हो तो इससे आसानी हो सकता है आपको पढ़ने में। चलिए सत्रहवां नंबर का क्वेश्चन है, ऐसे प्रिंटर या प्रिंटिंग की विधि जिसमें प्रिंट हेड या कागज के मध्य संपर्क नहीं होता, इसमें लेजर प्रिंटिंग टेक्निक द्वारा प्रयोग की जाती है, क्या कहलाती है? तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। या डायरेक्ट बोल सकता है आपको कि लेजर प्रिंटिंग मेथड किस प्रकार का मेथड है, तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का एक मेथड है। तो ध्यान रखिएगा इसमें जो है आपस में संपर्क नहीं होता प्रिंट हेड और कागज का, केवल क्या होता है लेजर प्रिंटिंग। तो ये नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। उसके अलावा लेजर प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है क्वेश्चन पूछा तो सेम यही है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, दोनों एक ही चीज में ले लिया गया है। तो लेजर प्रिंटर भी एक प्रकार का कैसा प्रिंटर होता है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, जिसमें आपस में वो, वो टकराते नहीं है, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा।
उसके बाद उन्नीसवां नंबर का क्वेश्चन, लेजर प्रिंटर की कुछ विशेषताएं हो सकता है ये भी कूट में दे दे। उच्च रिजोल्यूशन क्षमता होती है, उच्च प्रिंट गति होती है, बड़ी मात्रा में छपाई के लिए आप इसको उपयोग कर सकते हो और ये कम कीमत पर अधिक पृष्ठ को छाप सकता है, प्रति पृष्ठ इस पर कम खर्चा आता है। तो लेजर प्रिंटर की कुछ विशेषताएं हैं जिसको आपको कूट में देके हो सकता है पूछ दे, तो ध्यान रखेंगे। लेजर प्रिंटर की क्षमता कितनी है, तो 300 से लेकर 600 डॉट पर इंच यानी कि डीपीआई तक या उससे अधिक भी रिजोल्यूशन क्षमता हो सकती है, ध्यान रखिएगा। 300 से 600 डीपीआई एक, एक मानक है जो माना गया है लेजर प्रिंटर की क्षमता में। अगर आप इसको नोट कर रहे होंगे, बिल्कुल patwari हॉस्टल वार्डन आरआई या असिस्टेंट ग्रेड वाले एग्जाम के लिए बिल्कुल तैयार करके रख लीजिए, आपका काम बन जाएगा इसमें। और आपके लिए एक रामबाण तरीका है इस, इस प्रिंटर वाले इस वीडियो को अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे अच्छे से मिलने वाले हैं। ऐसे टेक्निक जिसमें कागज पर वैक्स आधारित रिबन से अक्षर प्रिंट किए जा सकते हैं और इस प्रिंटर के द्वारा किया गया प्रिंट ज्यादा समय के लिए स्थित नहीं रहता, यानी कि स्टेबल नहीं रहता, क्या कहलाता है? तो थर्मल ट्रांसफर प्रिंटर। ये ऐसा प्रिंटर है जिसमें वैक्स आधारित रिबन का यूज किया जाता है और कम समय के लिए रहता है, मीन्स लंबे समय तक आप उसको सेम नहीं बनाए रख सकते, ये होता है थर्मल प्रिंटर, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा। उसके अलावा वह प्रिंटर जो एटीएम मशीन में उपयोग में लाया जाता है तो थर्मल ट्रांसफर प्रिंटर ही होता है, क्योंकि इसमें थर्मल ट्रांसफर प्रिंटर ऐसा प्रिंटर है जिसमें ज्यादा समय के लिए नहीं रहता। तो आप देखे होंगे जो एटीएम मशीन में प्रिंटर यूज होता है, जो ऐसे आप स्लिप निकाल के देता है, उसमें देखना स्याही अपने आप धीरे से धुंधली होती जाती है, तो ध्यान रखिएगा इसको। तेईसवें नंबर का क्वेश्चन है, प्रिंटर जिसमें एक नोजल से कागज पर स्याही की बूंदों की बौछार करके कैरेक्टर व ग्राफिक्स प्रिंट किए जाते हैं, क्या कहलाते हैं? मीन्स स्याही की बूंदों की बौछार करना है आपको, तो इसको कहा जाता है इंक जेट प्रिंटर। इंक स्याही, ठीक है, स्याही से ध्यान रखिएगा, स्याही की बूंदों की बौछार करके कैरेक्टर और ग्राफिक्स प्रिंट किए जाते हैं इस पर, इंक जेट पर। इंक जेट किस प्रकार का प्रिंटर है? तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है, इसको भी ध्यान रखिएगा। इंकजेट प्रिंटर में मूल रंगों के कॉटेजों की संख्या कितनी होती है? तो तीन। C M Y cyan magenta yellow होता है। कभी-कभी इसमें चार क्वार्टर्स भी यूज कर, क्वार्टेज भी यूज कर दिया जाता है, जिसमें काला रंग को भी ले लिया जाता है, या फिर आप सी एम वाई को जब आपस में मिलाओगे तो भी काला रंग बन जाता है। सियान मतलब या इसको आशियान ऐसा अलग-अलग प्रोनाउंसिएशन कहा जाता है। इसका मतलब होता है कलर जो नीला और हरा का मिक्सअप कलर होता है वैसा रहता है। मेजेंटा में रेड को ले लिया जाता है, रेड टाइप का कलर होता है, और येलो तो आप जानते ही हो। तो इंकजेट प्रिंटर में ये मूल रंग होते हैं। कभी-कभी जब चौथा रंग काला का भी यूज किया जाता है तब इसको सी एम वाई के यानी कि श्याम मेजेंटा येलो की ऐसा वर्ड यूज किया जाता है, तब भी आपको लेना है उसमें। इंकजेट प्रिंटर में ही होता है, पर फिलहाल मूल रंगों को पूछा है तो मूल रंग तीन ही होते हैं। कभी-कभी जब चौथा क्वार्टर यूज किया जाता है तो काला रंग, जिसको कीवर्ड से दर्शाते हैं।
फिलहाल तीन को ध्यान रखिएगा। चलिए आते हैं, आधा हमने पार कर लिया, आधा हमारा और बचा हुआ है। प्रिंटर जिसके प्रिंट हेड में इंक क्लॉगिंग, इंक क्लॉगिंग की समस्या हो जाती है, और यदि कैसे होती है, यदि इससे हम कुछ समय तक प्रिंट ना करें, मतलब ऐसा प्रिंटर जिसमें आप कुछ समय तक प्रिंटिंग नहीं करते हो तो क्या हो जाता है, इंक क्लॉगिंग हो जाता है। तो ऐसा प्रिंट क्या है, ऐसा प्रिंटर कौन सा है, inkjet printer. Inkjet printer पर इंक क्लॉगिंग हो जाता है, यानी कि प्रिंट हेड पे वो जम जाता है एक प्रकार से। तो हमको क्या करना चाहिए, लगातार इस पर प्रिंट करते रहना चाहिए, जो है इंकजेट प्रिंटर, इसको ध्यान रखिएगा। इंकजेट प्रिंटर की प्रिंटिंग क्वालिटी प्राय कितनी होती है, तो 300 डॉट पर इंच, लगभग 300 डॉट पर इंच से आसपास इसको मापा जाता है, उसके ऊपर भी हो सकते हैं, पर 300 डॉट पर इंच एक न्यूनतम आप इसको मानेंगे। इम्पैक्ट प्रिंटर कैसे कार्य करता है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर कैसे यूज करेगा, टाइपराइटर विधि के समान रहेगा। एक विधि यूज की जाती है, कभी-कभी मान लीजिए पूछ दिया इम्पैक्ट प्रिंटर किस विधि से कार्य करता है, तो टाइपराइटर विधि, इसको बकायदा जो नोट्स है उसमें बकायदा ये टाइपराइटर विधि के बारे में बताता है, तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा। उसके अलावा पिन स्याही से लगे हुए रिबन और उसके बाद पेपर पर प्रहार करते हैं जिससे अक्षर पेपर पर छप जाते हैं। यह कार्यविधि किस प्रिंटर की है, मतलब पिन जो होता है स्याही से लगे हुए रिबन और उसके बाद पेपर पर जो है ऐसे प्रहार करेगा तो छपेगा, तो ये ऐसा किसमें होता है, इंपैक्ट प्रिंटर में। इंपैक्ट प्रिंटर में ऐसा होता है कि पेपर पर सीधा प्रहार होता है, इंपैक्ट पड़ता है, तो ये इंपैक्ट प्रिंटर की एक प्रकार के कार्यविधि है। ऐसे जो है हम लोग पढ़ाते हैं जो ऑनलाइन क्लासेस में, उसमें पूरा ये डिटेल से पढ़ाया जाता है, परंतु ये जो यूट्यूब के माध्यम से आपको एक रिवीजन मोड पर क्लास दिया जा रहा है वन लाइनर में, ताकि आप जो भी तैयारी किए हैं या नहीं भी किए हैं तो एक, एक वन लाइनर के फॉर्म में आपके दिमाग में रहे और आप उसको क्वेश्चन को बनाने में सक्षम हो पाओ। तो ये हमारा एक प्रयास है, बिल्कुल अगर पसंद आए तो लाइक करके आप कमेंट जरूर करिएगा। कैरेक्टर प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर होता है, तो इंपैक्ट प्रिंटर होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, इंपैक्ट का ही प्रकार है कैरेक्टर प्रिंटर, इसको ध्यान रखिएगा। कंप्यूटर सिस्टम में कौन सी युक्ति कीबोर्ड के विपरीत अपोजिट कार्य करते हैं, मतलब कौन सी युक्ति ऐसी है जो कीबोर्ड के अपोजिट या विपरीत कार्य करती है, तो ये है आपका प्रिंटर। प्रिंटर को आप कीबोर्ड के अपोजिट ही कार्य करने के लिए यूज करते हो। प्रिंटर को एक से अधिक संप्रतीक एक साथ मुद्रित नहीं कर सकता। प्रिंटर जो एक से अधिक एम्बलेम बोल सकते हो या संप्रतीक बोल सकते हो या प्रतीक चिन्ह ग्राफिक्स बोल सकते हो, जो एक साथ मुद्रित नहीं कर सकते वो कौन सा होता है, डेजीविल। ये एक साथ नहीं कर सकता, जो एक से अधिक जो है संप्रतीक एक साथ नहीं कर पाता, एक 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 करके करता है, तो डेजीविल प्रिंटर के बारे में ये कहा जाता है। लेजर प्रिंटर की तुलना में डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर किस प्रकार से होते हैं, तो लेजर प्रिंटर की तुलना में डॉट मैट्रिक्स जो प्रिंटर होते हैं थोड़े थोड़े सस्ते होते हैं, यानी कि कम महंगे होते हैं। लेजर प्रिंटर ज्यादा महंगे होते हैं डॉट मैट्रिक्स की तुलना में, तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर लेजर प्रिंटरों की तुलना में कम महंगे होते हैं। चौतीसवां क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटर में जिस प्रौद्योगिकी का यूज किया जाता है वो क्या कहलाती है? तो इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटर की बात करेगा तो माइक्रो एनकैप्सुलेशन, याद रखिएगा माइक्रो एनकैप्सुलेशन एक टेक्निक है जो इलेक्ट्रॉनिक प्रिंटरों में यूज होती है। उसके अलावा हमारा पैंतीसवां क्वेश्चन है, प्रिंटर का आविष्कार किसने किया था? तो चेस्टर कार्लसन ने 1938 में सर्वप्रथम प्रिंटर का आविष्कार किया था, याद रखिएगा चेस्टर कार्लसन। लेजर प्रिंटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो जेरोक्स, जेरोक्स करते हैं ना हम, उसी से याद रखिएगा जेरोक्स। जेरोक्स ने 1969 में, जेरोक्स जो है एक जगह है, यहाँ पर 1969 में अनुसंधान करता थे गैरी स्टार्कवेदर, ठीक है। स्टार्कवेदर जो गैरी स्टार्कवेदर है उसने लेजर प्रिंटर की टेक्निक खोजी 1969 में, याद रखिएगा जेरोक्स नामक जगह पे, शायद इसीलिए हम जो प्रिंटिंग करते हैं उसको जेरोक्स भी बोलते हैं ना, जगह का नाम है जेरोक्स। गैरी स्टार्कवेदर 1969। थ्री डी पेंटिंग के खोजकर्ता कौन है? तो थ्री डी प्रिंटर का आविष्कारक का नाम है चेक हॉल या चक हॉल, ऐसा करके अलग-अलग प्रोनाउंसिएशन होता है, चेक हॉल या चक हॉल ऐसा करके आएगा, इसको याद रखिएगा। उसके अलावा प्रिंटर की गति की गणना हेतु किस मानक का प्रयोग किया जाता है? तो पीपीएम पेज पर मिनट, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद बात करते हैं उच्च उनतालीसवां क्वेश्चन, उच्च गुणवत्ता वाला डिजिटल प्रिंट जिसे पॉलीविनाइल क्लोराइड की सीट पर प्रिंट किया जाता है क्या कहलाता है? फ्लेक्स किया जाता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड की एक सीट रहती है, इस पर प्रिंट किया जाता है और ये डिजिटल प्रिंट है, देखोगे फ्लेक्स बनता है, दुकान वगैरह का नाम लगवाना हो या बड़े बड़े कोचिंग के होर्डिंग लगाने हो तो यूज करते हैं। चालीसवां क्वेश्चन, दो प्रिंटर को एक साथ मिलाया जाता है ताकि एक टीम की तरह कार्य कर सके, यह प्रोसेस क्या कहलाता है? तो प्रिंटर पुलिंग। ये क्वेश्चन बहुत पहले आ चुका है और फिर से पूछने जमाने पूछने की जो है संभावना है। प्रिंटर पुलिंग होता है जिसमें दो प्रिंटर को एक साथ मिलाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। कुछ कुछ क्वेश्चन मैंने लास्ट लास्ट में जो लिए हैं वो बहुत पहले पूछे जाने वाले क्वेश्चन, मतलब जा सके जा चुके हैं वो क्वेश्चन है और वापस हो सकता है रिपीट हो जाए, तो ये दो चार क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है। कौन सा प्रिंटर है जो डेस्कटॉप प्रिंटिंग में इस्तेमाल होता है, ये क्वेश्चन आप भी आपसे हो सकता है पूछ दे। लेजर प्रिंटर, डेस्कटॉप प्रिंटिंग में लेजर प्रिंटर का प्रयोग होता है। किस प्रिंटर में अक्षर बिना किसी मैकेनिकल दबाव के बनता है? तो याद रखिएगा नॉन इंपैक्ट, इंपैक्ट मतलब दबाव डालना, तो मैकेनिकल दबाव नहीं है तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। ड्राइंग और ग्राफ प्रिंटिंग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी हाई क्वालिटी सिस्टम यानी कि कैड सिस्टम का प्रयोग किया जाता है? तो डिजिटल प्लॉटर, याद रखिएगा ड्राइंग और ग्राफ प्रिंट करने के लिए एक कैड सिस्टम का प्रयोग किया जाता है जिसको डिजिटल प्लॉटर कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। थर्मल फ्लैट बेड नामक डिवाइस किसमें प्रयोग किया जाता है? थर्मल फ्लैट बेड, ठीक है, ये है प्रिंटर में। थर्मल फ्लैट बेड क्या है, किसमें प्रयुक्त होता है ये डिवाइस? तो प्रिंटर में, थर्मल फ्लैट बेड, ध्यान रखिएगा इस चीज को। उसके बाद पैंतालीसवां क्वेश्चन, एक निर्गम कागज के मुद्रण हेतु यानी कि आउटपुट के मुद्रण हेतु वह प्रिंटर जो किसी जो एक प्रकार के किरण का प्रयोग करता है और स्याही के कण कागज पर संचालित होते हैं उससे सबसे अच्छा वर्गीकृत किया जाता है। तो इसमें आपको एक ही वर्ड को पकड़ना था, एक आउटपुट या निर्गम जो कागज के मुद्रण हेतु जो है प्रिंटर का एक प्रकार है जिस पर किरण का प्रयोग किया जाता है। इतना पॉइंट से भी आपको पकड़ना था, लेजर एक किरण होता है, तो लेजर प्रिंटर है जो उसमें आप लेजर किरण का यूज करते हो, एक किरण का यूज करते हो और स्याही के कण कागज पर फिर जो है छपने लगते हैं, तो लेजर प्रिंटर है, ये ध्यान रखिएगा। गोल्फ बॉल प्रिंटर क्या है? तो डेजी व्हील प्रिंटर है जिसको गोल्फ बॉल प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। इंक जेट प्रिंटर किस पोर्ट से जुड़े होते हैं? तो दो पोर्ट यूज हो सकते हैं इंक जेट में, पैरेलल और यूएसबी। पैरेलल को एलपीटी भी कभी-कभी बोल दिया जाता है, या वायरलेस भी आप इसका यूज कर सकते हो। उसके अलावा इंकलेस प्रिंटर कौन सा है? तो थर्मल प्रिंटर, जिसमें इंकलेस मतलब इंक का प्रयोग जो है प्रयोग नहीं किया जाता, इंकलेस प्रिंटर है थर्मल प्रिंटर। इस क्वेश्चन को भी पूछा जा सकता है। हम जो है लास्ट लास्ट टाइम पहुंच चुके हैं उनचासवें नंबर का क्वेश्चन, दुनिया का पहला डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर किसने बनाया था? याद रखिएगा आईबीएम जो कंपनी है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन करके आता है, तो ये आईबीएम जो कंपनी है इसने उन्नीस सौ सत्तावन में बनाया था पहला डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ध्यान रखिएगा लेजर प्रिंटर में लेजर का प्रयोग तो होता है अर्धचालक, अर्धचालक लेजर का प्रयोग होता है लेजर प्रिंटर में, ये भी ध्यान रखिएगा अर्धचालक लेजर ये लेजर प्रिंटर में उपयोग किया जाता है। अधिकांशतः प्रिंटर किस पोर्ट से जुड़े होते हैं? तो ज्यादातर प्रिंटर जुड़े होते हैं पैरेलल पोर्ट से। सीरियल पैरेलल दोनों से यूएसबी सबसे जोड़ा जा सकता है, लेकिन अधिकांशतः जो प्रिंटर होते हैं वो पैरेलल पोर्ट से जोड़े जाते हैं। ये पॉइंट को बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो कुछ मैंने पचास से ज्यादा यहाँ पे इक्यावन एक क्वेश्चन लिया है हमारा शगुन टाइप का, और इस सारे चीजों को आप नोट करके कॉपी में दो चार बार रिवाइज करके चले जाइएगा, एग्जाम में आपको जरूर हेल्प करेगा। उसके साथ साथ अगर आप हमारे जो है, अ, यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं तो बिल्कुल लाइक शेयर कर दीजिएगा, और नहीं भी जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ से पढ़े हुए जो बच्चे हैं वो अच्छा कर रहे हैं तो हमें भी अच्छा लग रहा है, अपने से बताते हैं तो काफी ज्यादा अच्छा लगता है इस चीज के लिए। तो कल को आपका भी नाम यहाँ पे आए तो इसके लिए कोशिश करिए। चलिए सोशल मीडिया पे जरूर फॉलो करिएगा और बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।